Hello and Welcome Friends अभी कुछ हफ़तों से देखने को आ रहा है कि काफी manufacturers जो हैं वो stable Android 13 update जो है अपनी flagship device को दे रहे हैं जैसी Google ने Pixel को ये update दिया सब लोग शुरू हो गए OnePlus ने इसके तुरन बात Oxygen OS 13 जो Android 13 बेस्ट अपडेट था OnePlus 10 Pro को देना शुरू का दिया फिर Samsung ने भी अपना One UI 5 update जो है Galaxy S22 सेरीज को देना शुरू का दिया था अब Real ने भी इस रिस को जोईन कर दिया है और Realme UI 3 update जो है Realme GT2 Pro स्मार्टफोन को मिलना शुरू हो गया है तो Realme GT2 Pro को ये update जो है कई countries में मिलना शुरू हो गया है अगर Realme Country Forum की पोस्ट पे आप देखेंगे तो हाँ उसको firmware number भी उनों ने mention कर दिया है जिसमें Google के introduce करेगा Android 13 के सारे नए फीचर आपको मिल जाएंगे इसी के साथ कुछ इसमें couples of addition जो है Realme ने अपनी साइट से भी करा है जैसा की aqua morpheric design हो गया, home screen improvement हो गया, optimization हो गया, नए privacy feature हो गया इसका full detail जो change lock है उसको जानने से पहले आपसे request है कि अपने smartphone की O.T. update की जानकादी क्लिए हमारे channel को subscribe करें और bell icon जरू दो हैं दोस्तों उसका change lock बहुत बढ़ा है तो मैंने heading में mention कर दिया है कि आपको किस heading में क्या मिलेगा aqua morpheric design में क्या updates है या आप video pause करके देख लीजेगा ठीक इसी तरह efficiency में क्या changes है personalization में क्या changes है security and privacy health and digital well-being gaming experience यह सब आप video pause करके देख लीजेगा तो update के साब से आपको जो Realme UI 3 stable update है यह Indian users को तो मिलना शुरू हो गया है अगर यह update आपको अभी तक नहीं मिला है तो एक बात का ध्यान रखेगा कि आप इस वाले firmware number पे पहले update करिए उसके बाद ही आपको OTA notification आएगा अगर आप directly इसको download करना चाहते हैं तो इसका download link मैंने description box में provide कर दिया है आप वहाँ से जाके इसको download करके install कर सकते हैं वीडियो पसंद आए तो like करें चैनल सब्सक्राइब करें और bell icon जरूर जरूर दबाएं